कल की तरह आज फिर वातावरण में धुंद छाई हुई आप देखें दूर तक कैसी प्रोदूशन की परत छाई हुई है धुंद की प्रोदूशन के धुंद की मता दें पर्टाकों के कारण यह प्रदूशन बहुत बुरी स्थिति में पहुंच चुका है मेरट ही नहीं पूरे एंसी आर और पश्चिम उत्रपदेश में अब वहीं बात मौसम की करें अब तो इस समय तापमान में कमी आती जा रही है मौसम विभाग के अनुसार आने वाले दिनों में नियुंतम तापमान डस डिग्री सेंटिग्रेट से भी नीचे जाने की संभावना व्यक्त की जा रही है वहीं अधिक्तम तापमान में भी कमी आई है इस समय में रट का नियुंतम तापमान ग्यारा डिग्री जा सपास और अधिक्तम 28 डिग्री सेंटिग्रेट पिछले साल की अफेक्षा इस बार नौंबर के अधिक्तम तापमान में 3 से 4 डिग्री का अंतर रहनी की संभावना मौसम भी भाग में जता ही है मौसम भी भाग का मालना है कि जिस तरीके से मानसून की विदाई काफी देर से हुई और जवरजस्त बारिश हुई उसी तरीके से इस बार ठंड भी काफी तेज पढ़ने की संभावना है हलाकि आज धूप निकली हुई है हलकी गुनगुनी धूप और अवा की रफ़तार इस समय मेरट में 14 किलो मीटर प्रति घंटा आतिरता साथ प्रतिशर